Hello everyone. So in the last class we have discussed unit number 4, that is Mill's methods of experimental inquiry. In this video we will discuss unit number 5, that is realism, naive and scientific. Realism. Realism का जो कॉन्सेप्ट है ये ऑलरेडी हमने क्लास रियलिज्म का जो कॉन्सेप्ट है ये ऑलरेडी हमने क्लास टू एलेवन पे हमने ऑलरेडी देखा है। रियलिज्म का कॉन्सेप्ट क्या था? Realism is basically a theory, uh, theory of the nature of object of knowledge. एक ऑब्जेक्ट का नेचर जो है वो क्या होना चाहिए, इसके ऊपर डिपेंड करके दो थ्योरीज बनाए गए थे। एक था रियलिज्म और एक था आइडियलिज्म। ठीक है, रियलिज्म का कहना यह है कि हर एक ऑब्जेक्ट का अपना खुद का एक इंडिपेंडेंट मतलब स्वाधीन अस्तित्व जो है, एग्जिस्टेंस, वो रहता है। तुम एक ऑब्जेक्ट को जान सकते हो या फिर नहीं भी जान सकते हो, लेकिन उस ऑब्जेक्ट का एग्जिस्टेंस जो है वो बरकरार रहेगा। You may not have visited Guwahati University, शायद तुमने कभी गुवाहाटी यूनिवर्सिटी जो है या फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी जो है उसको विजिट नहीं किया है। That doesn't mean it doesn't exist. तुम्हारे जानने से या ना जानने से इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, उसका कम्प्लीटली एक इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस रहेगा और इसको ही बोला जाता है naive realism. Sorry, naive realism नहीं, रियलिज्म, हाँ बोल सकते हो नेव रियलिज्म भी। ठीक है, रियलिज्म का कहना यह है कि हर एक ऑब्जेक्ट का हमारे दिमाग के बाहर इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस रहता है। Every object has extra mental independent existence. This is realism. Realism के टोटल चार प्रकार हैं: naive realism, scientific realism, critical realism, neo realism. इनमें से दो जो है, naive realism and scientific realism, ये दो हमारे एच एस सेकेंड ईयर के Logic and Philosophy में है। तो नेव रियलिज्म का कहना क्या है, पहले थोड़ा जान लेते हैं। नेव रियलिज्म का कहना यह है कि जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को जानते हैं, ठीक है, तो उसके क्वालिटीज़ के माध्यम से जानते हैं और हमारे साथ जो ऑब्जेक्ट का जो रिलेशन है वो एक डायरेक्ट रिलेशन है। ठीक है, डायरेक्ट रिलेशन, और हम उस ऑब्जेक्ट को जब जानेंगे उसके क्वालिटीज़ के साथ उसको जानेंगे। एक ऑब्जेक्ट के कितने प्रकार के क्वालिटीज़ है, जैसे फॉर एग्जांपल नेव रियलिज्म का कहना है कि उसके बहुत सारे, एक ऑब्जेक्ट का बहुत सारा क्वालिटीज़ हो सकता है, जैसे for example size, colour, taste, smell, extension, weight, ये सभी चीज़ें जो है एक ऑब्जेक्ट का, अ, वो होता है, उसका नाम क्या है, अ, क्वालिटीज़ होते हैं। ठीक है, और जब हम एक ऑब्जेक्ट को जानते हैं वही सब क्वालिटीज़ को लेके उस ऑब्जेक्ट को जानते हैं, ये कहना था नेव रियलिज्म का। और उनका कहना ये है कि नोअर, नोअर मतलब हम, नोअर एंड नोन, ठीक है, knower and known, knower and known के बीच जो रिलेशन है, नोअर एंड नोन के बीच जो रिलेशन है वो डायरेक्ट रिलेशन है। किसी भी ऑब्जेक्ट को हम डायरेक्टली जानते हैं। As like as something is seen in front of a mirror, जैसे हम किसी एक चीज़ को मिरर के सामने देखते हैं वैसे ही एक ऑब्जेक्ट को भी हम जानते हैं, लेकिन जब जानेंगे तो उसके सभी क्वालिटीज़ के साथ उसको जानेंगे। साइंटिफिक रियलिज्म का कहना क्या है? साइंटिफिक रियलिज्म का कहना यह है कि हम किसी भी ऑब्जेक्ट को जब जानते हैं वो डायरेक्टली हम नहीं जानते, वो इनडायरेक्टली जानते हैं। हम ऑब्जेक्ट को नहीं जानते हैं, ऑब्जेक्ट के कॉपीज़ को, इमेजेस को जानते हैं, ठीक है। हम एक्चुअल ऑब्जेक्ट को नहीं जान रहे हैं, हम जान रहे हैं उस ऑब्जेक्ट का जो कॉपीड वर्जन है या फिर इमेज जो है या फिर रिप्रेजेंटेशन जो है, प्रतिनिधित्व जो है, उसको हम जान रहे हैं। हम डायरेक्टली मेन ऑब्जेक्ट को नहीं जानते हैं। जैसे for example, if you are taking and knowledge about an apple, you are knowing an apple as a representative. वो एक्चुअल एप्पल का रिप्रेजेंटेटिव है, वो रियल नहीं है, ठीक है। और that's why जो रिलेशन है हमारे साथ ऑब्जेक्ट का, वो डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, वो इनडायरेक्ट रिलेशन है। हम रिप्रेजेंटेटिव के माध्यम से हम जानते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर तुम पॉलिटिकल साइंस में देखोगे, जो, अ, उसका ना प्रेसिडेंट का जब इलेक्शन होता है, प्रेसिडेंट का इलेक्शन हम नहीं करते हैं, प्रेसिडेंट हमारे, अ, हमारे, अ, वो होते हैं, रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी प्रेसिडेंट जो है, प्रेसिडेंट का इलेक्शन हम नहीं करते हैं, प्रेसिडेंट पे इलेक्शन पे पार्टिसिपेट करते हैं M L A and M P. तो प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन है वो इनडायरेक्ट इलेक्शन है। Indirect, indirect in what sense, हमने जो M L As and M Ps को वोट दिया है वो जाके प्रेसिडेंट के इलेक्शन पे पार्टिसिपेट करते हैं। ऐसे ही नेव रियलिज्म, नेव रियलिज्म नहीं, साइंटिफिक रियलिज्म है। हम जो मेन ऑब्जेक्ट को जब जानेंगे वो उसके कॉपीज़ के माध्यम से जानेंगे, ठीक है। कॉपीज़ के माध्यम से जानेंगे इन द सेंस that कि हम जितने भी ऑब्जेक्ट्स को अभी जान रहे हैं, जो भी ऑब्जेक्ट्स है हमारे सामने, वो सभी मेन ऑब्जेक्ट का रिप्रेजेंटेशन है, कॉपी है या फिर इमेजेस है। और ये कहना है साइंटिफिक रियलिज्म का। नेव रियलिज्म ने ये बोला था कि, अ, एक ऑब्जेक्ट के बहुत सारे क्वालिटीज़ हो सकते हैं, ठीक है। उन्होंने डिवाइड नहीं किया था क्वालिटीज़ को, लेकिन साइंटिफिक रियलिज्म ने क्या किया है, क्वालिटीज़ को दो हिस्सों में डिवाइड किया है। साइंटिफिक रियलिज्म ने क्वालिटीज़ को दो हिस्सों में डिवाइड किया है, एक है प्राइमरी और एक है सेकेंडरी। प्राइमरी एंड सेकेंडरी, ये दो, अ, क्वालिटीज़ में डिवाइड किया है। प्राइमरी क्वालिटीज़ क्या है? प्राइमरी क्वालिटीज़ वो क्वालिटीज़ जो ऑब्जेक्ट में ही रहता है और वो कभी चेंज नहीं होगा। जैसे फॉर एग्जांपल एक ऑब्जेक्ट का वेट, एक ऑब्जेक्ट का साइज़, एक ऑब्जेक्ट का एक्सटेंशन, ठीक है, ये सभी उसके प्राइमरी क्वालिटीज़ हैं, ठीक है। सेकेंडरी क्वालिटीज़ क्या है? सेकेंडरी क्वालिटीज़ वो क्वालिटीज़ जो हम डिसाइड करते हैं, ठीक है, वो हमारे दिमाग में रहता है, ऑब्जेक्ट में नहीं रहता है, ठीक है। वो होता है उसका कलर, उसका टेस्ट, उसका स्मेल, उसका टच, तो वो सभी होता है secondary qualities. Secondary qualities are mind dependent, but primary qualities are object dependent. Primary qualities वो ऑब्जेक्ट के साथ रहता है, ऑब्जेक्ट के इनहेरेंट फीचर्स है, बहुत बहुत ही, अ, इंपॉर्टेंट फीचर्स है प्राइमरी क्वालिटीज़। लेकिन सेकेंडरी क्वालिटीज़ जो है वो हमारे अंदर रहता है, हम डिसाइड करते हैं कलर क्या है, टेस्ट कैसा है, स्मा-, स्मेल कैसा होगा, वो सभी चीज़ें, ठीक है। और किसी भी चीज़ का वेट, प्राइमरी क्वालिटीज़ जो है वो कभी चेंज नहीं होगा, वेट, एक्सटेंशन, ठीक है, वो कभी चेंज नहीं होगा। लेकिन सेकेंडरी क्वालिटीज़ जो है वो पर्सन टू पर्सन वेरी होता रहता है। जैसे फॉर एग्जांपल एक चीज़ को मुझे, अ, टेस्ट लग सकता है, टेस्टी लग सकता है, लेकिन दूसरे इंसान को टेस्टी नहीं भी लग सकता है, ठीक है। तो वो पर्सन टू पर्सन वेरी होता है। तो साइंटिफिक रियलिज्म का कहना यह है कि साइंटिफिक रियलिज्म का जो थ्योरी है वो दिया था जॉन लॉक ने, ठीक है, J O H N, John Locke. तो जॉन लॉक ने एक, अ, बुक लिखा था और उस बुक का नाम था an essay concerning human understanding. और इस बुक पे उन्होंने, अ, एक ऑब्जेक्ट को दो हिस्सों में, दो क्वालिटीज़ में डिवाइड किया है, primary qualities and secondary qualities, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, यही है महत्वपूर्ण चीज़ें, अ, रियलिज्म चैप्टर के, रियलिज्म नेव एंड साइंटिफिक जो है उसकी। तो चलो डिस्कस करते हैं शॉर्ट क्वेश्चंस जो है वो सभी शॉर्ट क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन ये है, give one example of primary quality. Primary quality का एक एग्जाम्पल देना है। तो प्राइमरी क्वालिटी का एग्जाम्पल क्या है? साइज ऑफ एन ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट का साइज उसका प्राइमरी क्वालिटी है, ठीक है। प्राइमरी क्वालिटी वो क्वालिटी जो ऑब्जेक्ट में ही रहता है, ठीक है। Give one example of secondary quality. Secondary quality का एक एग्जाम्पल दो, कलर ऑफ एन ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट का कलर जो हम डिसाइड करते हैं, माइंड डिपेंडेंट होता है। Who is the author of the book an essay concerning human understanding, ठीक है। ये बुक जो है an essay concerning human understanding, इस बुक को किसने लिखा है? तो हमें पता है कि इस बुक को लिखा है जॉन लॉक ने। किसने लिखा है? John Locke. Who did introduce the theory of pre established harmony? Theory of pre established harmony जो है ये किसने दिया है? ये दिया है लेबनीज ने। और ये एक्चुअली, अ, ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन एक्चुअली इस चैप्टर का नहीं है, ये च-, ये क्वेश्चन है नेक्स्ट चैप्टर का, आइडियलिज्म चैप्टर का। तो इसमें ही हम डिस्कस करेंगे इसको। Can naive realism explain error? Naive realism क्या एक्सप्लेन कर सकता है एरर को? एरर का मतलब क्या है? गलतियों को। नहीं। नेव रियलिज्म का कहना यह है कि, उम, हम किसी भी चीज़ का जो ज्ञान लेते हैं वो परसेप्-, परसेप्शन के माध्यम से लेते हैं और वही सही है। नेव रियलिज्म का कहना यह है। अगर हम इस चीज़ के ऊपर निर्भर करते हैं तो कभी-कभी हम एक रस्सी को भी सांप समझते हैं। तो नेव रियलिज्म का कहना है कि वो रस्सी जो जिसको हम सांप समझ रहे हैं वो एक्चुअली सांप ही है, ठीक है। क्योंकि नेव रियलिज्म ने बोला है कि जो हम देखते हैं वही सही है, तो इसलिए बोला है कि नेव रियलिज्म क्या एरर को, गलतियों को एक्सप्लेन कर सकता है? तो आंसर है no, naive realism can not explain error because naive realism ने परसेप्शन पे, ऑब्जर्वेशन पे ज़्यादा जोर दिया है।
Next, which type of realism has been offered by Locke? Locke, John Locke जो है, जॉन लॉक ने हमें कौन सा रियलिज्म दिया है? ठीक है, तो जॉन लॉक ने दिया है हमें scientific realism. Next, which theory supports the, which, which theory of truth does naive realism supports? Naive realism कौन से ट्रूथ को सपोर्ट करता है? वो है correspondence theory of truth. Next, name the philosopher who use the term naive realism for the first time. उस फिलोसोफर का नाम लिखो जिसने नेव रियलिज्म वर्ड को सबसे पहले यूज़ किया है। उस दार्शनिक का नाम लिखो जिसने नेव रियलिज्म का वर्ड, नेव रियलिज्म जो वर्ड है वो सबसे पहले यूज़ किया है, वो है Durant Drake. Durant Drake, Durant Drake ने 1933 पे, ठीक है, 1933 पे उन्होंने एक बुक लिखा था इनविटेशन टू Philosophy, ठीक है, इनविटेशन टू Philosophy, और उस बुक पे उन्होंने नेव रियलिज्म वर्ड जो है उसको सबसे पहले यूज़ किया था। Who is the writer of the book Invitation to Philosophy? Invitation to Philosophy book का राइटर कौन है? तो Durant Drake. Who has use the word natural realism और पॉपुलर रियलिज्म? नेव रियलिज्म को नेचुरल रियलिज्म या फिर पॉपुलर रियलिज्म भी बोला जाता है, ठीक है, because it is the common sense view about the external world, that's why naive realism को इसी वजह से नेचुरल रियलिज्म या फिर पॉपुलर रियलिज्म बोला जाता है, because it is a common sense view about the external world, कि जो चीज़ हम देख रहे हैं वही सही है, ठीक है, यही सब चीज़ सभी लोग मानते हैं, ठीक है, ये कॉमन है, कॉमन सेंस है। तो ये जो natural realism and popular realism जो है, ये दोनों वर्ड्स को सबसे पहले यूज़ किया है आर डब्ल्यू सेलर्स ने, ठीक है, आर डब्ल्यू सेलर्स ने सबसे पहले इस वर्ड को यूज़ किया है। तो अच्छे से एक बार देख लेना ये सभी क्वेश्चंस को। मैंने थोड़ा पहले चैप्टर का एक समरी बोला है, उसके बाद ये जो क्वेश्चन है उसको लेके डिस्कस किया है। कल के क्लास में हम डिस्कस करेंगे आइडियलिज्म जो है, आइडियलिज्म के क्वेश्चन आंसर्स को। बहुत ही जल्द हमारे जो 1 मार्क्स के क्वेश्चन है वो ख़त्म हो जाएंगे, उसके बाद हम जो 2 मार्क्स एंड ब्रॉड क्वेश्चंस जो है उसका लिस्ट हम डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं फॉर द अपकमिंग एग्जामिनेशन, ठीक है। Thank you.